IBPS SO specialist officers की जो इलेवेंथ रिक्रूटमेंट है जो 2021 में शुरू हुई थी, उसका कल आखिरी पड़ाव यानी Interview शुरू होने वाले हैं जो 8 मार्च तक होंगे। तो कौन कौन सी बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए उससे पहले जान लेते हैं कि Interview का जो आपका एडमिट कार्ड होगा वो किस तरीके का होगा और क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाने पड़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो हम thank you करना चाहते हैं उस कैंडिडेट का जिसने अपना एडमिट कार्ड भेजा। हालांकि प्राइवेसी रखने के लिए हमने उसके जो नाम वगैरह जो भी उसकी पर्सनल डिटेल है वो मिटा दी है। तो यहाँ पे आपका नाम हो जाएगा मिस्टर मिस, ये तो आपने देख ही लिया होगा। Registration number, roll number, post applied for, category, sub category और जिस कैटेगरी के अंदर आपका जो सिलेक्शन हुआ है वो। फिर ऊपर जो आपको दिख रहा है ये आपका हो जाएगा बार कोड जो ब्लैक दिख रहा है, और येलो में आपको पता ही है आपको वही फ़ोटो लगाना पड़ेगा जो आपने Application Form में लगाया था। और यहाँ जो रेड है आपका, यहाँ पे आपका फ़ोटो आ जाएगा। आगे चलते हैं, फिर देखिए आपका जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो आपको लगाना पड़ेगा, लेकिन ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब आपकी होगी Interview से पहले उसी टाइम पे करना है। और यहाँ पे अपने सिग्नेचर करने हैं, ये भी उनके सामने ही करने जो आपका बैंक का ऑफिशियल अधिकारी होगा। फिर आपके नीचे आ जाएगी जी वेन्यू और डेट, टाइम और पैनल, यानी कि वेन्यू इस स्थान पे आपका है, इस डेट को है, इतने बजे आपका रिपोर्टिंग टाइम है, एक बजे है या फिर सुबह आठ साढ़े आठ बजे है, और पैनल किस पैनल में है, पैनल होते हैं एक दो तीन चार पाँच, तो जिस भी पैनल के अंदर आपका आएगा वो आपका लिखा होगा। हालांकि इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आपको बता दी जाएंगी। और देखिए ये कहते हैं कि ऑफ अगर in case of any discrepancy in any of the information in the online application form you will not be permitted for interview. कई सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं कि भाई जिन्होंने क्वालिफाई किसी तारीख को की थी डिग्री और इसमें बता दिया कि मैंने तो इस तारीख को की है, तो उनके साथ यहाँ पे इशू होने वाला है, क्योंकि उन्होंने साफ लिख रखा है कि अगर जो आपने Application Form में डिटेल दी है अगर वो गलत पाई गई, झूठी पाई गई, तो भाई आपका जो कैंडिडेचर है वो रद्द कर दिया जाएगा। लेकिन आप एक सर्टिफिकेट अलग से बनवा लीजिए, हो सकता है अगर आपकी किस्मत अच्छी होगी तो ऐसा कुछ नहीं होगा। फिर आगे कहते हैं no change in any of the information furnished in the online application will be permitted. देखिए ये बात ये साफ कह रहे हैं कि भाई अगर आपने कोई ऐसी गलती कर दी है तो फिर भी अगर आप चाहते हैं कि कुछ चेंज हो तो भाई वो चेंज नहीं होगा, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे ही पता चलेगा इस तरह के कैंडिडेट्स के साथ क्या होने वाला है। आगे कहते हैं candidates reporting late will not be allowed to appear for interview. भाई जो कैंडिडेट लेट जाते हैं यार, Interview के दिन भी लेट जाओगे तो भाई आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। तो अगर आपका टाइम रिपोर्टिंग टाइम एक बजे है तो आप कोशिश करें कि जल्दी ही चले जाएं, साढ़े बारह या फिर बारह बजे चले जाएं। हालांकि जो प्रोसेस है वो लेट ही शुरू होगा, लेकिन फिर भी आप रिपोर्टिंग टाइम से पंद्रह बीस मिनट पहले चले जाएँ तो अच्छा रहेगा। अब आपको देखिए जो सबसे ज़रूरी बात है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा Interview से पहले, और अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सक्सेसफुल पाए जाते हैं, एलिजिबल पाए जाते हैं, क्लियर आपको रखा जाता है या फिर प्रोविजनल भी कई बार चल जाता है, तो ही आपको Interview देने दिया जाएगा। अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट हो जाते हैं तो आपको Interview देने नहीं दिया जाएगा। तो देखिए आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके ओरिजिनल भी होने चाहिए और उनकी एक फ़ोटो कॉपी हर एक हर एक डॉक्यूमेंट का एक सेट पूरा आपको तैयार करना है जो आपका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। ऊपर लिखना है सेल्फ अटेस्टेड, नीचे अपने सिग्नेचर, और चाहो तो उसके नीचे आप डेट भी लिख सकते हो।
तो यहाँ पे देखिए सबसे ज़रूरी जो है, एक तो एडमिट कार्ड ही होगा आपके Interview का, वो नंबर दो पे है print out of the online application form submitted, यानी कि आपके Application Form का प्रिंट आउट। फिर proof of date of birth, अगर आपने देखिए Application Form कई लोगों ने खो दिए हैं तो रीप्रिंट करने का भी इन्होंने ऑप्शन दिया है, विंडो अभी भी खुली है और आठ तारीख तक खुली रहेगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आपके पास Application Form नहीं है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ आपका होना चाहिए, दसवीं की जो आपकी मार्कशीट होती है या फिर कोई और आपका सर्टिफिकेट है वो भी चल जाएगा। और उसके बाद आती है आपकी प्रोविजनल सर्टिफिकेट या फिर मार्कशीट, जो भी आपका बैचलर या फिर मास्टर डिग्री में सेमेस्टर था या फिर ईयर था, एनुअल था, जो भी था, और फाइनल डिग्री आपकी होनी चाहिए। अब यहाँ पे कई सारे कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिन्होंने डिग्री तो कंप्लीट कर ली है, उनके पास सर्टिफिकेट भी आ चुका है, लेकिन उनकी डिग्री नहीं आई है। तो भाई डिग्री नहीं आई है तो आपको प्रोविजनल बनवानी पड़ेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप डिग्री ज़रूर ले जाना। और आगे कहते हैं कि भाई जो आपकी मार्कशीट होगी, डिग्री होगी, उस पर जो रिज़ल्ट डेट लिखी होगी वही मान्य होगी। और अगर आपकी डेट में कोई दिक्कत है, वो जितनी भी लिखी है तो वही मान्य होगी, यानी कि दूसरी डेट मान्य नहीं होगी। इसके बाद आते हैं S C S T O B C category वाले कैंडिडेट्स और ई डब्ल्यू एस को भी यहाँ पे जोड़ दिया जाए तो भाई जो भी सेंटर गवर्नमेंट का फॉर्मेट है उसमें आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, चाहे वो आपका डिजिटल हो या फिर इनके वेबसाइट में जो इन्होंने नोटिफिकेशन में फॉर्म दिया है वो आप प्रिंट आउट निकाल के जा सकते हैं। या फिर किसी अगर आपका स्टेट है जिस तरह हरियाणा में है तो यहाँ पे क्या करते हैं, सेंटर का वही फॉर्मेट वही धाराएँ लिखी होती हैं तो वो भी चल जाता है। और आगे चलते हैं, कई सारे कैंडिडेट्स हैं, कैटेगरी वाला थोड़ा इश्यू है तो एक बार सॉर्ट आउट कर लेना पड़ेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और print out of this call letter है, ये तो है ही। और आपको साथ में ले जानी है अपना PAN card, passport, permanent driving licence, voters card with photograph और bank passbook with photograph, photo ID, और ये ओरिजिनल में आपको ले जानी पड़ेगी। कॉपी भी ले जाना। Ration card, learner driving licence नहीं चलेगा, ड्राइविंग लाइसेंस चलेगा लेकिन अगर किसी ने लर्नर का बनवा रखा तो वो नहीं चलेगा। आगे कहते हैं कि भाई अगर आपके कोई नेम का इशू है तो भाई आपका जो है, अगर आपका नेम कहीं पे चेंज हुआ है या फिर आपके नाम में गलती थी वो आपने ठीक कराया है तो उसका सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए आपके पास में। और तो कुछ ख़ास इतनी जानकारी है नहीं इसके बारे में, तो चलिए इतना ही है जो चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए। आइरिस कैप्चर होगा जो आपका ऑनलाइन मेन में हुआ था वो मैच होनी चाहिए, अगर मैच नहीं होती है तो आपको घबराना नहीं है। और कॉन्टैक्ट लेंस या फिर अपने चश्मे अगर आप लगाते हैं तो आपको उस टाइम पे उतार देने हैं। और भाई यहाँ पे S C S T P W B D candidates को भाड़ा भी दिया जाएगा आने जाने का, जो आपकी सेकंड क्लास का होगा ट्रेन का। और आगे कहते हैं कि जो अबव फैसिलिटी है, अगर कोई इस कैटेगरी से S C S T P W B D से अगर कोई कहीं पे सरकारी या फिर स्टेट गवर्नमेंट में या फिर सेंटर में या फिर पी एस यू में लगा हुआ है तो उसको इस तरह की जो सुविधा है भाड़े किराए की वो नहीं दी जाएगी।
आगे फिर कहते हैं कि please note that you will permit you will be permitted to attend the interview as mentioned above subject to. तो ये कुछ चीज़ें हैं, ये आपको ध्यान में रखनी होंगी। और ये आपका टाइम डेट भी चेंज हो सकती है, लेकिन खामखा होती नहीं है, अगर कोई बड़ी आपदा आती है तो ही हो जाती है। फॉर्मेट है भाई, आप हमने आपको बता दिए हैं, इनकी साइट पे भी पड़े हैं, नोटिफिकेशन जो था उसमें भी आपको मिल जाएंगे। और आपको सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखनी है। कोविड नाइन्टीन के जो मास्क है, सैनिटाइज़र वगैरह है, ये आपको रखने पड़ेंगे। सेल्फ डिक्लेरेशन है, ये आप फॉर्म ले जा सकते हैं अगर आपके पास मोबाइल है, एंड्रॉयड है, ओबियस सी बात है सभी के पास होता है आज के टाइम में, तो उनको आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद अगर आप ये आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड कर लेते हैं तो इस तरह के फॉर्मेट Application Form की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं कि आपको Interview कैसे देना पड़ेगा। देखिए जो आपकी एंट्री है, सबसे पहले तो ड्रेस देख लेते हैं, तो ड्रेस आपकी एकदम फॉर्मल होनी चाहिए। अगर आप लड़के हैं तो भाई देख लेना जिस हिसाब से, यानी कि वैसे बहुत सारी वीडियोस हैं यूट्यूब पे, ब्लेजर टाई वगैरह जो भी है, आपकी फॉर्मल ड्रेस होनी चाहिए, यानी कि आपका जो लुक है, आप एक बैंक में जाते हैं तो जिस तरह के कपड़े बैंक वाले अधिकारी पहनते हैं, जिस जैसे आपके टीचर्स होते हैं स्कूल में कॉलेज में वो पहनते हैं, तो एकदम ऐसा लुक होना चाहिए। आपकी बियर्ड का या फिर आपके बाल हैं और आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है तो वो इस तरीके की होनी चाहिए कि ये लगे कि हाँ ये बंदा एकदम ऑफिसर बनने लायक है, क्योंकि भाई आप स्केल वन के अधिकारी बनने जा रहे हैं। और बातचीत करने का तरीका है तो आपकी आवाज़ भी इतनी ऊंची नीचे नहीं होनी चाहिए, ठीक होनी चाहिए, उनको अच्छी तरह से सुन जाना चाहिए। और स्पीड जो है आपको कम रखनी है बोलने की, कम इतनी भी नहीं कि आराम से बोलो हाँ मेरा नाम ये है ये नहीं है, एकदम नॉर्मल सा सब कुछ आपका होना चाहिए, यानी कि मीडियम सब कुछ होना चाहिए। उसके बाद अपना इंट्रोडक्शन आप तैयार कर लेना, आपसे पूछा जा सकता है। और राजभाषा अधिकारी के जो कैंडिडेट्स हैं उनको राजभाषा नियम पढ़ने पड़ेंगे और लिटरेचर हिंदी से पढ़ लेना थोड़ा बहुत, और इंग्लिश लिटरेचर आपने पढ़ा पढ़ा है बीए में या फिर किसी के पास डुअल डिग्री है तो वो भी थोड़ा बहुत पढ़ लेना इंग्लिश का। और ग्रामर आपकी है थोड़ी बहुत, वोकेबलरी है, translation पूछा जा सकता है, वित्तीय शब्दावली होती है और आपकी पारिभाषिक शब्दावली होती है, तो इस तरह की चीज़ें हैं वो ध्यान में रखनी पड़ेंगी। बाकी ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, एकदम फ्री होके जाइए। अब तो आप जितना पढ़ेंगे इतना आपके ऊपर बर्डन होगा, तो मैं तो यही कहूँगा कि अभी आप थोड़ा थोड़ा देख लें, एकदम घोटने की ज़रूरत नहीं है। तो Interview में आपको देखा जाता है कि आप किस तरह से आंसर्स को एक्सप्लेन करते हो, तो इसी तरह की चीज़ें देखी जाती हैं। हालांकि आपका जो ज्ञान है उनको पता ही चल चुका है। और Interview के बारे में और तो बहुत सारी आपको वीडियोज़ मिल जाएंगी, अच्छी अच्छी वीडियोज़ मिलेंगी, तो वो आप वीडियो सर्च कर सकते हैं। और मैं तो यही कहूँगा कि Interview देने जा रहे हो तो बिंदास होके जाओ, कोई वीडियो वगैरह ध्यान में नहीं रखनी। हाँ, लेकिन ये अपना एक सेंस में रहना है, पोलाइट होके बात करनी है, और तो कुछ ऐसा है नहीं, हमको लगता नहीं है। बाकी ऑल the best आप सभी को Interview के लिए। और बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी होंगे जिन्होंने पहले दे रखा है।
तो देखते हैं इस बार क्या होता है। वैकेंसीज काफ़ी अच्छी हैं। हाँ, वैकेंसीज का ये है कि जब राजभाषा अधिकारी की 84 वैकेंसीज थी तो उसमें 15 वैकेंसीज आपका ये क्या है पीएनबी ने ऐड कर दी है और 15 वैकेंसी ऐड करने से 99 वैकेंसी हो जाती है। तो यानी कि एक तीन का रेशो, तीन में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। तो कौन होता है वो दावेदार उम्मीदवार, तो ये तो रिजल्ट के आने पे ही पता चलेगा। बाकी एक महीने से भी कम समय रह चुका है, जब आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा उससे पहले आपको ये आखिरी जो पड़ाव है आपका ये पार करना पड़ेगा और फिर देखते हैं फाइनल रिजल्ट में किसका क्या रहता है।